गुड मॉर्निंग, क्या हालचाल और कैसे हैं आप लोग। मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वृषण और अंडाशय के कार्य। और वृषण और अंडाशय के बारे में आज हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे, देखेंगे कैसे कहाँ होता है, किस में पाया जाता है, कौन सा हार्मोन्स रिलीज करती है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये चीज़ आज के इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप क्लास टेंथ में हैं या फिर ट्वेल्थ में हैं, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टेंथ वाले जीव जनन कैसे करते हैं वहाँ पर है नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र, और ट्वेल्थ वाले Manav janan में पूरा भरा पड़ा है। यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ वृषण और अंडाशय के कार्य के बारे में, कार्य भी बताऊंगा इनके, सब कुछ बताऊंगा। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, सच में बता रहा हूँ, मजाक नहीं कर रहा भाई, अपन मजाक नहीं करता है, अपन सिर्फ पढ़ाता है कायदे से, समझ रहे हो। चलो सबसे पहले देखते हैं वृषण। वृषण के बारे में मैंने पढ़ाया है आपको, देखो अभी मैं नहीं बताऊंगा, अभी आप ही लोग बताओगे, आप लोग सुने भी होगे, देखोगे। अच्छा, जो वृषण होता है, वृषण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं सर? तो वृषण को इंग्लिश में बोलते हैं Testis. अच्छा बताओ, वृषण नर में पाया जाता है या फिर मादा में? आपने बोला क्या मजाक करते हो भैया, वृषण मादा में कहाँ से पाया जाएगा, वृषण तो नर में पाया जाता है। ठीक है, पहला क्वेश्चन नर में, ठीक है। अब बताओ वृषण कितने होते हैं? एक होता है, दो होता है, चार होता है, पांच होता है, दस होता है। आपने बोला भैया शरीर के बाहर लटका होता है, उदर गुहा के बाहर दो होते हैं, दो होते हैं ना। वृषण कैसा होता है? नर में पाया जाता है और ये जोड़े में पाया जाता है। इसमें मैं इंक डाल लेता हूं, तो हमें पता चल गया कि वृषण कैसे पाया जाता है। तो वृषण जोड़े में पाया जाता है। डेंगू से रिकवर होने के बाद ये मेरी सेकंड क्लास है, है ना। और तुम लोग को पता ही है डेंगू तो भाई बहुत खतरनाक है, बच के रहना सभी लोग, मच्छर वच्छर ना काटने पाए, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी, समझ रहे हो। तो वृषण जोड़े में पाया जाता है। अब हम लोग देखते हैं कि वृषण आखिरकार होता कहाँ है। तो मैंने बोला उदर गुहा के बाहर लटका हुआ रहता है, तो एक थैली ऐसे रहती है, ये देखो, इसी थैली में दो वृषण भरे रहते हैं, ठीक है। ये वृषण है और ये भी वृषण है, तो ये एक वृषण ये हुआ, दूसरा वृषण ये हुआ। लेकिन ये जो थैली होती है इसको क्या बोलते हैं? जिस थैली में भरा रहता है, ये जो पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसको क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं स्क्रूटम, hindi में बोलते हैं इसको वृषण कोश। इसको क्या बोलते हैं? तो सर इसको बोलते हैं वृषण कोश, इंग्लिश में बोलते हैं स्क्रूटम। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और स्क्रूटम के बीच में एक लाइनिंग होती है, उस लाइनिंग को बोलते हैं रेफे। क्या बोलते हैं? Raphe, R A P H E.
क्लियर है? बताओ। अब वृषण के अंदर लगभग 250, एक वृषण के अंदर लगभग 250 कंपार्टमेंट होते हैं, मैंने आपको पढ़ाया था। यानी कि जो एक वृषण है, ये वाला वृषण यदि हम निकालेंगे तो इसके अंदर लगभग ऐसे करके 250 कमरे होंगे। क्या होंगे? 250 कमरे। और उन्हीं में से एक कमरे को हम लोग बोलते हैं वृषण पालिका। उन्हीं में से एक कमरे को देखना बोलते हैं वृषण पालिका, इंग्लिश में बोलते हैं टेस्टिकुलर लॉब्यूल। याद रखना, लिख लो इसको, टेस्टिकुलर लॉब्यूल, समझ लो, बिल्कुल बेसिक है ये, ठीक है। 250 कमरे होते हैं टेस्टिकुलर लॉब्यूल। टेस्टिकुलर लॉब्यूल के अंदर क्या होता है? स्पर्मेटोगोनिया सेल होती हैं जो स्पर्म का यानी कि शुक्राणु का निर्माण करती हैं। और यही टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स आगे जा करके वृषण जालक में खुलता है। किसमें? तो ये खुलता है वृषण जालक में, जिसको बोलते हैं रेटे Testis, ठीक है। कहां पर खुलता है? तो वृषण पालिका नीचे जाकर के वृषण जालक में खुलती है, जिसको बोलते हैं रेटे Testis. और रेटे Testis के बाद ये जो आगे जाता है, ये जाता है आपका वासा इफ्रेंसिया में, जिसको हिंदी में बोलते हैं शुक्रवाहिका। शुक्रवाहिका इंग्लिश में बोलते हैं वासा इफ्रेंसिया। नाम देखो, testicular lobule, rete testis, vasa efferentia. शुक्रवाहिका के बाद जो शुक्राणु होता है वो आगे जाता है कहां पर? वो जाता है अधिवृषण में। नाम सुने होंगे, ये सभी नाम नर जनन तंत्र से संबंधित हैं। वृषण में, सॉरी अधिवृषण में, इसको बोलते हैं एपिडिडाइमिस। अधिवृषण से फिर एक नली लगी होती है। कौन सी नली? ये नली लगी होती है। ये नली आगे जाकर के शुक्राशय में ले जाती। इस नली को बोलते हैं शुक्र शुक्रवाहक। इंग्लिश में बोलेंगे इसको वासा डिफरेंशिया। देखो ये नाम है, समझ रहे हो, कंफर्म मतलब तुमको कंफ्यूज नहीं होने का, बिल्कुल नाम है, लिखते चलो, बिल्कुल पॉइंट बनाते चलो। वृषण पालिका देखने को मिला, फिर वृषण जालक मिला, फिर शुक्रवाहिका मिली, फिर अधिवृषण मिला, फिर शुक्रवाहक मिला। शुक्रवाहक से शुक्राणु कहाँ चला जाता है? तो वो चला जाता है सीधे आपका शुक्राशय में। कहाँ पर चला जाता है? शुक्राशय।
शुक्राशय में, जिसको बोलते हैं सेमाइनल वेसाइकल, वेसिकल, ठीक है। तो सबसे पहले वृषण बनता कहाँ पे है? तो वृषण बनता है वृषण पालिका में। लगभग एक वृषण के अंदर लगभग 250 वृषण पालिकाएं होती हैं, 250 टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स होते हैं, 250 कंपार्टमेंट होते हैं, तो 250 कंपार्टमेंट, ठीक है। वृषण पालिका में शुक्राणु बनता है, फिर शुक्राणु आगे बढ़ता है, कहाँ जाता है? तो वो जाता है भैया रेटे Testis में, hindi में बोलते हैं वृषण जालक में। वृषण जालक से फिर शुक्राणु नहा धो के बैठ जाता है, फिर वो आगे बढ़ने की तैयारी करता है, फिर ऐसे ऐसे चलता है, कहाँ पर पहुंच जाता है? शुक्रवाहिका में। फिर शुक्रवाहिका में खाना वाना खाता है, थक जाता है, फिर चलता है, कहाँ पहुंचता है? एपिडिडाइमिस में। तो एपिडिडाइमिस में शुक्राणु सो जाता है, वाह। फिर सुबह सुबह उठता है अंगड़ाई लेते हुए, भाई छः बज गए, चलो चलते हैं, नहा धो खाना खाता है एपिडाइमिस में। फिर एपिडाइमिस में सीधे शुक्राणु कहाँ पहुंचता है? शुक्रवाहिका में। कहाँ पर? शुक्रवाहिका में, इंग्लिश में वासा डिफरेंशिया में। वासा डिफरेंशिया से फिर शुक्राणु आगे बढ़ता है, कहाँ पर पहुंचता है? सेमाइनल वेसाइकल में। फिर धीरे धीरे करके एजाकुलेट हो जाता है, शरीर से बाहर निकल जाता है। बताओ भैया, समझ में आया या फिर नहीं आया? कोई कठिन काम है, काम था? तो अब मुझे एक बात बताओ, मैंने बोला वृषण पालिका पाई जाती है इस वृषण के अंदर, इस वृषण के अंदर, और मैंने बोला इस वृषण के अंदर शुक्राणु का निर्माण हो रहा था। किसका निर्माण हो रहा था? शुक्राणु का। तो एक काम इसका मिल गया ना। इस वृषण के अंदर मैंने बोला स्पर्मेटोगोनिया सेल पाई जाई, पाई जाती हैं, जिसको बोल hindi में बोलते हैं शुक्राणु जनक जनन कोशिकाएं, ठीक है। क्या पाई जाती हैं? शुक्राणु जनन कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो देखो इसका कार्य लिखो, vrishan ke karya, शुक्राणु जनन कोशिकाओं द्वारा, कोशिकाओं द्वारा शुक्र जनन की क्रिया से, ठीक है, शुक्र जनन की क्रिया बोलते हैं जब इससे शुक्राणु, शुक्र जनन की क्रिया से शुक्राणु का निर्माण किया जाता है। वृषण के अंदर क्या होता है? वृषण के अंदर शुक्र जनन कोशिकाएं होती हैं, जिसको बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया सेल या फिर स्पर्मेटिड्स, समझ रहे हो? स्पर्मेटोगोनिया सेल पाई जाती है और उसी स्पर्मेटोगोनिया सेल में क्या होता है? स्पर्मेटोजेनेसिस होता है, hindi में बोलते हैं शुक्राणु जनन होता है। शुक्राणु है, शुक्राणु जनन होता है, शुक्राणु जनन मतलब स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। फिर वही स्पर्मेटोजेनेसिस से क्या होता है? शुक्राणु का निर्माण हो जाता है। तो बताइए शुक्राणु का पहला कार्य आपको पता था या नहीं पता था? सच सच बताना, दिल से बताना। वृषण का, सॉरी वृषण का, तो यार वृषण का एक जो सिंपल कार्य है वो शुक्राणु का निर्माण करता है। द्वितीय कार्य क्या है? अच्छा मुझे ये बताओ, वृषण से ही नर हार्मोन्स है ना, नर सेक्स हार्मोन्स का स्रावण होता है। नर सेक्स हार्मोन्स कौन सा होता है? वो होता है टेस्टोस्टेरोन। वृषण से ही टेस्टोस्टेरोन का स्रावण होता है, होता है ना। और इसी टेस्टोस्टेरोन के द्वारा क्या होता है? द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास होता है। बताइए, बिल्कुल सिंपल है। टेस्टोस्टेरोन क्या हुआ? द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के विकास में सहायक होता है कौन? वृषण। ठीक है, क्या होता है? द्वितीयक लैंगिक लक्षणों, द्वितीयक जो लैंगिक लक्षणों, सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर लक्षणों के विकास में सहायक। सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर मतलब आवाज का भारी होना, गुस्सा आना, चेहरे में दाना आना, दाढ़ी बा-, वो बाल निकलना, दाढ़ी मूछ निकलना, स्तन ग्रंथियां निकलना और हड्डी मजबूत होना, मांसपेशियों का विकास होना, ये सब चीजें होती हैं सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर में। अरे तुम लड़के हो तो लड़की की तरफ आकर्षित होना, लड़की है तो लड़के की तरफ आकर्षित होना, है ना, ये होता है सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर। इसके लिए तुम सोच रहे होगे ये प्यार है, ये दिल है, ये है, वो है, भाई ये सब कुछ नहीं है। ये सब टेस्टोस्टेरॉन हाइपोथैलेमस मिलके तुम्हारे साथ खेल रहे हैं और इस कदर तुम्हें नीचे गिरा देंगे कि तुम्हें अंदाजा भी नहीं होगा। जब वक्त आपका ढह जाएगा, वक्त आपका आगे निकल जाएगा, वहाँ पर जाकर के आपको आभास होगा कि यार मैं जो उस समय कर रहा था वो बहुत गलत है, वो बहुत गलत था, लेकिन फिर तुम कुछ कर नहीं सकते। इसलिए कहते हैं कि अभी जो तुम सुधार सकते हो उसको सुधार लो। जितनी चीज़ें सुधार लोगे उतना तुम आगे निकल जाओगे। क्लियर है? तो ये हो गया आपका वृषण के कार्य। तो वृषण से अगर पूछा जाए कि टेस्टोस्टेरोन का स्रावण कहां पर होता है, तो वृषण के अंदर लीडिंग कोशिकाएं होती हैं। कौन सी कोशिकाएं? लीडिंग कोशिकाएं। तो लीडिंग कोशिकाओं के द्वारा ही टेस्टोस्टेरोन का स्रावण होता है। तो अभी हम लोगों ने पढ़ लिया वृषण के कार्य, तो अब मैं इसको मिटा देता हूं। अब हम लोग पढ़ते हैं अंडाशय के बारे में। क्लियर है? अगर पूछा जाए नर का प्राथमिक क्या होगा, प्राथमिक जनन अंग, हाँ क्वेश्चन ऐसे ही बताइए, नर का प्राथमिक जनन अंग कौन सा होता है? बहुत ढेर सारी दे दिए जाएंगे, तो उसमें से सिर्फ तुमको वृषण टिक करना है, जहां से युग्मकों का निर्माण होता है। शुक्राणु एक युग्मक है, कौन सा युग्मक है? नर युग्मक है। तो इसको लिख लो, लिखना हो तो मिटा दो तो मैं मिटा देता हूं, ठीक है।
तो अब हम लोग देखेंगे अंडाशय के कार्य कि भैया जो ओवम होता है, है जो Ovary होता है, सॉरी जो Ovary होता है उसके क्या कार्य होते हैं। अंडाशय, तो सबसे पहले हम देखेंगे अंडाशय किसके अंदर पाई जाती है। तो आपने बोला भैया अंडाशय मादा के अंदर पाई जाती है। मैं बोला एक पाई जाती या फिर दो, आपने बोला भैया मादा के अंदर अंडाशय पाई जाती, लेकिन एक कंडीशन पर। क्या क्या कंडीशन? ये जोड़े में होती है, जोड़े में होती है। अंडाशय में जो अंडाशय होती है, जो Ovary होती मादा के अंदर पाई जाती, देख लेते हैं ये होता है। फिर ये क्या हुआ, finger like structure is called fimbriae, ये हुआ फिम्ब्री, ये हुआ अंडाशय, ये हुआ लिगामेंट के द्वारा जुड़ा हुआ होता है, ये आगे वाला भाग हुआ, इसको जानते ही हो। एक Ovary ये, एक Ovary ये, ये हुआ फैलोपियन ट्यूब, बताओ ये हुआ यूट्रस, गर्भाशय। गर्भाशय की तीन परत होती है, एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और पेरीमेट्रियम। बताइए याद आ रहा है ना सब, याद आ रहा है ना? इधर से सर्विक्स हो गया, वेजाइना हो गया, सर्वाइकल कैनाल हो गई, आगे जाके यूट्रस में खुल गया। बताइए ये ऐसे यूट्रस की ऐसे दीवार हो गई, एंडोमेट्रियम की इसी में आकर के भ्रूण इम्प्लांट हो जाता है। अब देखते हैं अंडाशय, इसको अपन लोग बोलते हैं अंडाशय, इंग्लिश में बोलते हैं Ovary. Ovary का काम क्या होता है? तो मैं बोलता हूं भैया यहां से अंडाणु निकलता है, यहां से अंडाणु निकलता है। तो Ovary के अंदर क्या होता है? तो Ovary के अंदर अंडजनन की क्रिया के द्वारा पहला इसका कार्य, अंडाशय का कार्य लिख लो कि अंडजनन, इंग्लिश में बोलते हैं ऊजेनेसिस, ऊजेनेसिस, अंडजनन की क्रिया द्वारा, अंडजनन की क्रिया के द्वारा अंडाणु का निर्माण होता है। लिख लो, पूरा सेंटेंस बना के लिख लेना आप कि अंडाशय के अंदर, Ovary के अंदर अंडजनन की क्रिया होती है और उसी अंडजनन की क्रिया जब हो जाती है तो उसके द्वारा अंडाणु का निर्माण बनता है। वही अंडाणु आगे जाकर के शुक्राणु से मिल करके एक युग्मक का, जाइगोट का निर्माण कर देता है। और फिर वही जाइगोट आगे जाके अपने ढेर सारे अपने आप को विभाजित करके भ्रूण में वो सारी गर्भाशय की अंतः स्तर में बैठ जाता है, रोपित हो जाता है, इम्प्लांट हो जाता है। ठीक है, फिर देखो, अब देखो अंडजनन की क्रिया के दौरान अंडाणु का तो निर्माण हो गया। अब इसके अंदर Ovary के अंदर जो होती Ovary मादा के अंदर, इसके अंदर ओवम का निर्माण हुआ, इसको हमने बोला अंडाणु का निर्माण हो गया। दूसरी चीज स्टेरॉइड्स हार्मोन्स का निर्माण होता है। स्टेरॉइड्स हार्मोन्स का मतलब मादा हार्मोन्स का निर्माण होता है। अंडाशय के द्वारा मादा हार्मोन्स का स्रावण किया जाता है। आज से याद रखना, नर हार्मोन्स टेस्टोस्टेरोन होता है और मादा हार्मोन्स कौन सा होता है, तो वो होता है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन इंग्लिश में लिख लो, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। इन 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 मतलब कि ए, हार्मोन्स के द्वारा क्या होता है, तो इन हार्मोन्स के द्वारा द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास होता है। तो अंडाशय से ये हार्मोन्स निकलते हैं तब जाकर के द्वितीयक लैंगिक लक्षण का विकास होता है। तो ये बहुत जरूरी है, ठीक है, द्वितीयक लैंगिक लक्षण का विकास होता है। भैया लिख लेना अच्छे तरीके से, है ना। तो द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास होता है, इससे मादा हार्मोन्स एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन स्रावित होता है। अक्सर पूछा जाता है, एग्जाम का बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास। और जो यही हार्मोन जब स्रावित होता है तब क्या होता है, प्रोजेस्टेरोन आखिरकार पूछ लिया जाता है। एक क्वेश्चन और पूछता है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स कहाँ से स्रावित होता है, तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कार्पस ल्यूटियम। क्या पढ़ा होगा, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स कार्पस ल्यूटियम से स्रावित होता है। क्लियर है, कार्पस ल्यूटियम से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है, तो वो स्रावित होता है प्रोजेस्टेरोन। प्रोजेस्टेरोन कार्पस ल्यूटियम से। देखो कार अगर प्रोजेस्टेरोन की मात्रा ज्यादा हो गई, इसका स्रावण ज्यादा हो गया, तो शरीर में कैंसर की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। और अगर इसका स्रावण कम हुआ तो द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास होने से रुक जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बिल्कुल बैलेंस में होनी चाहिए। अगर थोड़ा सा भी इधर उधर हुई तो फिर तुम गए। और इन्हीं दोनों हार्मोन्सों के द्वारा क्या होता है, टेस्टो वो सॉरी एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन के द्वारा विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण का होना इन्हीं के द्वारा होता है। द्वितीयक लैंगिक लक्षण सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के अंदर क्या होता है, विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण होना। कि जैसे आप नर हैं तो मादा की तरफ आकर्षित होंगे और मादा है तो नर की तरफ आकर्षित होंगे। ये बायोलॉजिकल है, बट ये मतलब एक स्टेज होती है, एक एज होती है, तब जा करके सारी चीज़ें, देखो सारी चीज़ों का एक समय होता है। जैसे आप एक में पढ़ रहे हो, अब जैसे आप अभी बारह में पढ़ रहे हो, अब आपको लगे मैं मास्टर्स कर लूँ, मैं एमएससी कर लूँ, है ना, मैं एमए कर लूँ, तो क्या हो पाएगा? नहीं हो पाएगा, है ना। तो इसलिए भी तुम बारह में पढ़ो तो आप बारह में पढ़ो। तो इसलिए सब चीज़ों की एज होती है, एक एज ग्रुप के बाद वो भी आएगा। तो अभी कंसंट्रेट करना है अपने पढ़ाई पर, अपने गोल पर, ठीक है, कि हमें करना क्या है, हमें अचीव क्या करना है, वहाँ पर फोकस करना है। और अपने दिमाग को ना केंद्रित करना है, एक जगह पर फोकस करना है, ध्यान करना है, चिंतन करना है, मनन करना है। क्योंकि आपको पता है हमारे अंदर दो ताकतें पाई जाती हैं, एक शारीरिक, दूसरी मानसिक। जब तुम्हारी शारीरिक ताकत कमजोर पड़े ना, तो अपनी मानसिक ताकत को बढ़ाओ, ध्यान करो, योग करो, मंदिर जाओ, मस्जिद जाओ, गुरुद्वारा जाओ, बैठो शांति से, योग करो, अपने मन को जीत लो, अपने मन को जीत लो। अगर तुमने अपने मन को जीत लिया तो याद रखना तुमने पूरी दुनिया को जीत लिया। तुम पूरी दुनिया को अपने कदमों में घुस गिरा सकते हो। आप लोग सुने होंगे आचार्य रजनीश की बातें, जिनको आज हम लोग ओशो के नाम से जानते हैं। जानते हैं उनको? इंडिया में तो उनकी कोई इज्जत ही नहीं करते थे, सब लोग उनको भला बुरा बोलते थे। भारतीय इतने खाली हैं, इतने खाली हैं कि उन लोगों को जज करने में अपना वक्त बर्बाद कर देते हैं। और आपको बता दें, अमेरिका के अंदर एक शहर बसाया गया, एक कॉलोनी बसाई गई, जिसका नाम ही डाल दिया गया रजनीशपुरम, सिर्फ उन्हीं महान पुरुष की खातिर। ओशो, कभी सुनिएगा, यूट्यूब पर सर्च करिएगा, आपको मिल जाएगा वीडियो उनके। बहुत कुछ उन्होंने बताया। यहाँ पर अगर कोई नॉलेज की बात आपको बताने लगे ना, तो बस दिमाग घूम जाता है कि तू, तेरे को कैसे पता है, तू कैसे बता दिया, तू मत बता। ये ऐसा देश है, यहाँ लोग सीखना नहीं चाहते हैं, सिखाना हर कोई चाहता है। और जो सिखाने के लिए जो लोग आगे आते हैं ना, वो कोई अच्छी चीज़ें नहीं सिखा रहे होते हैं, वो वही चीज़ें सिखा रहे होते हैं जो मार्केट में पहले से ऑलरेडी चल रही होती हैं। तो इसलिए सिखाने पर नहीं, सीखने पर फोकस कीजिए और अपने दिमाग को कंसंट्रेट करिए, अपने दिमाग को पकड़ करके रखिए, ध्यान करिए। आज के लिए यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best, thank you.